अब बुलेटिन की शुरुआत कर लेते हैं। लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद राजस्थान बीजेपी ने चुनावी तैयारियों में अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा आज पूर्वी पूर्व सीएम अशोक गहलोत के गृह जिले जोधपुर में होंगे। जोधपुर में सीएम क्लस्टर कार्यकर्ताओं की बैठक में शामिल होंगे और क्लस्टर कार्यकर्ताओं को लोकसभा चुनाव को लेकर जीत का मंत्र देंगे। लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी ने अब तक पंद्रह उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया है। उदयपुर दौरे के दौरान सीएम भजनलाल शर्मा क्लस्टर कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करेंगे और बैठक के दौरान जोधपुर, पाली, बाड़मेर और जालौर सिरोही लोकसभा सीटों पर चर्चा होगी। सीएम भजनलाल शर्मा क्लस्टर कार्यकर्ताओं को जीत का मंत्र देंगे और जोधपुर के बाद सीएम भजनलाल शर्मा उदयपुर जाएंगे, जहां पर उदयपुर लोकसभा कोर ग्रुप की बैठक में शामिल होंगे। उदयपुर लोकसभा कोर ग्रुप की होने वाली बैठक में उदयपुर, बांसवाड़ा और चित्तौड़गढ़ की रणनीति पर चर्चा होगी। जोधपुर और धौलपुर लोकसभा सीट पर भाजपा ने अपनी पहली सूची में उम्मीदवार घोषित कर दिए हैं। अब इन दोनों विधानसभा सीटों पर बीजेपी मजबूती के साथ चुनावी मैदान में जुट गई है। जोधपुर से बीजेपी ने मौजूदा सांसद और केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत को मैदान में उतारा है, जबकि उदयपुर से भाजपा ने मन्नालाल रावत को चुनावी मैदान में लोकसभा उम्मीदवार बनाया है। तो उदयपुर जोधपुर के दौरे पर रहेंगे सीएम भजनलाल शर्मा। चुनाव की तैयारी है, जब से लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हुआ है उसके बाद बीजेपी ने पूरी तरह से तैयारी शुरू कर दी है और जोधपुर क्लस्टर कार्यकर्ताओं के साथ सीएम की बैठक है और कल दिन में भी बीजेपी की सीईसी की बैठक हुई थी। और इस खबर पर मुख्यमंत्री के इस कार्यक्रम पर ज्यादा जानकारी लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता अरुण हर्ष जुड़ गए हैं। अरुण, क्या कार्यक्रम है मुख्यमंत्री का? उदयपुर जोधपुर का दौरा है, क्या पूरा प्रस्तावित कार्यक्रम है, बताएं हमारे दर्शकों को।
देखिए सुनीता, अगर बात की जाए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा है जो कुछ ही देर में बाहर आने वाले जोधपुर एयरपोर्ट पर पहुंच चुके हैं, बाहर आने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अगर बात की जाए जो मेडिकल कॉलेज सभागार है जहां लोकसभा क्लस्टर के जो है कार्यकर्ता उनसे संवाद करेंगे। लेकिन गजेंद्र सिंह खींवसर है मंत्री जी, हम उनसे जानते हैं। सर, मुख्यमंत्री जी आगे है, क्या है सर? मुख्यमंत्री आगे है सर।
हाँ, मुख्यमंत्री जी आगे, अब फिर आप सीधे वहां होटल में जा रहे हैं मीटिंग के लिए।
क्या रहेगा सर, क्या मंत्र देने का है आज?
Twenty five out of twenty five, hundred percent strike rate.
Strike rate पे। ये है गजेंद्र सिंह खींवसर चिकित्सा मंत्री जो बता रहे हैं मुख्यमंत्री आ चुके हैं और 25 से 25 सीटें जीतने के लिए मंत्र देंगे मुख्यमंत्री। जोधपुर एयरपोर्ट पर पहुंच चुके हैं। मैं कैमरामैन सहयोगी को कहूंगा वो दिखाए किस तरह से देखिए आप कार्यकर्ता की जो भीड़ लगी हुई है। साथ ही साथ अगर बात की जाए जिस तरह से जो है आचार संहिता का हवाला देते हुए प्रशासन ने किसी भी कार्यकर्ता को दुपट्टा और मालाएं लाने के लिए मना कर दिया था और यही कारण है कि तमाम कार्यकर्ता जो बीजेपी के यहाँ आए हुए हैं वो अपने मुख्यमंत्री को देखने के लिए बिना दुपट्टा माला के यहाँ खड़े हैं।
जी
लेकिन कह सकते हैं प्रशासन ने अपनी तरफ से सुनीता पूरी व्यवस्था कर रखी है और मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा फिलहाल एयरपोर्ट के अंदर है जो जो चुनिंदा जो बीजेपी के नेता है उनसे मिल रहे गजेंद्र सिंह खींवसर है।
बिल्कुल। हम्म
विजय सिंह जी भाई साहब, किस तरह से लोकसभा प्रभारी है, किस तरह से आज की व्यवस्था है यहाँ पर?
आज हमारे मुख्यमंत्री जी पधारे हैं और जो क्लस्टर मीटिंग है तीनों जिलों की उनकी लेंगे और कार्यकर्ताओं को आगामी चुनाव के लिए जोश भरेंगे, यही है।
क्या मंत्र फूकेंगे सर कार्यकर्ताओं में, किस तरह से जो
जो कार्यकर्ताओं के मंत्र फूकेंगे कि जो सरकार बनी है अपनी और तीन महीने में जो काम किया वो आज तक नहीं हुआ, तीन महीने के अंदर कोई सरकार नहीं कर पाई, वो हमारी सरकार भजनलाल जी के द्वारा किया गया काम वो आज तक किसी ने नहीं किया।
कई कांग्रेसी नेता है जो बीजेपी ज्वाइन करने के लिए आ रहे हैं?
बिल्कुल आएंगे, कांग्रेस विहीन हो जाएगी, कांग्रेस का नाम लेने वाले कोई नहीं बचेगा आगे।
तो सुनीता, ये है लोकसभा प्रभारी जोधपुर के, जिन्होंने विजय सिंह जी ने बताया कि किस तरह से जो है कांग्रेस मुक्त हो जाएगी, कार्यकर्ता जो कांग्रेस के है वो बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं और यही कारण है कि जिस तरह से आज संभावना जताई जा रही है जोधपुर में कि भी कुछ कांग्रेस के दिग्गज नेता है जो संभवतः बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं।
जी।
लेकिन फिलहाल कह सकते हैं सुनीता, एयरपोर्ट का ये माहौल है जो हमने दिखाया कि किस तरह से जो है तमाम बीजेपी के कार्यकर्ता यहाँ पहुंचे हैं।
हम्म।
अगर बात की जाए तो केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह खींवसर के साथ साथ जो है कानून मंत्री प्रदेश के जोगाराम पटेल है, स्वास्थ्य मंत्री है जो चिकित्सा मंत्री गजेंद्र सिंह खींवसर है, उसके अलावा जिला अध्यक्ष है, महापौर है, तमाम वो लोग यहाँ पहुंचे जो है जो मुख्यमंत्री को लेने के लिए यहाँ आए।
हम्म। हम्म। जी जी अरुण, और एक चीज़ और यहाँ पर मैं दर्शकों की जानकारी के लिए जानना चाहूँगी कि कितने जो सीटें हैं वो इन दोनों ही लोकसभा क्षेत्रों की अगर हम बात करें तो उदयपुर है, जोधपुर है, इनमें कितनी सीटें हैं कुल मिलाकर, और अब उम्मीदवारों को लेकर क्या मंथन चल रहा है, क्योंकि सीईसी की भी, भी बैठक हुई है और उसके बाद कौन कौन से ऐसे उम्मीदवार हैं जो दौड़ में हैं और जिनका बाकी जो बीजेपी की तरफ से दस उम्मीदवार बचे हैं दस सीटों के, उनमें जो एक चल रहा है कि उनमें नाम इनका मुख्यतः आ सकता है, इस पर क्या जानकारी आपके पास?
सुनीता, मैं बताऊं, अगर बात की जाए जोधपुर जो क्लस्टर लोकसभा की है कार्यकर्ता की मीटिंग, इसमें पाली, जालोर, सिरोही, पाली लोकसभा सीट है, जालोर सिरोही जो है वहां की लोकसभा सीट है और जैसलमेर बाड़मेर की सीट है।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ को लेकर ये मीटिंग रखी गई और जिस तरह से पश्चिमी Rajasthan का जो लोकसभा क्षेत्र आता है, चार लोकसभा सीट है जहां पर ये आज मीटिंग होनी कार्यकर्ताओं की, जिसमें चारों पर बीजेपी ने अपने उम्मीदवार खड़े कर दिए। आज सिर्फ मुख्यमंत्री के द्वारा कार्यकर्ताओं में एक जो कहते हैं कि मंत्र देने का प्रयास किया जाएगा, किस तरह से सरकार की सौ दिन की कार्य योजना थी और नब्बे दिन में किस तरह से उन्होंने कार्य किए, वो कार्यकर्ता घर घर जाके डोर टू डोर कंपेनियन करके लोगों को बताने का कार्य करेंगे कि किस तरह से डबल इंजन की सरकार होने से उनके काम जल्दी हुए। और यही मंत्र है जो मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा और प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी देंगे। कह सकते हैं कि आज जो मुख्यमंत्री का दौरा काफी महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है कि कार्यकर्ताओं को एक उत्साह संचार करने के लिए मुख्यमंत्री आ रहे हैं।
हम्म।
और कल जिस तरह से दिल्ली में बैठक हुई है, संभवतः आज शाम तक बीजेपी के जो अन्य जो दस नाम Rajasthan के बचे हुए उनका नाम घोषित कर दिया जाए। सुनीता।
जी जी अरुण, आपका बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारियां जोधपुर से मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा के इस कार्यक्रम और उदयपुर दौरे से जुड़ी हुई ये जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए।